नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे। कल हमने बात की थी आपके साथ कि अगर आप झूठ बोलते हैं तो आपकी किस्मत पर बुरा असर पड़ता है, लेकिन कुछ ऐसी आदतें भी हैं जिसकी वजह से आपकी किस्मत और भी ज़्यादा खराब होती है। उसमें से एक आदत है गंदगी फैलाने की, अव्यवस्थित रहने की। यानी गंदगी भी आपकी किस्मत को बिगाड़ सकती है, आपके भाग्य को खराब कर सकती है। आखिर गंदगी से, अस्वच्छता से क्या फर्क पड़ता है हमारे जीवन पर, हमारी किस्मत पर, आज ये जानने की कोशिश करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि देखिए गंदगी आपकी किस्मत किस तरह से बिगाड़ती है, आपकी बुरी आदतों का ग्रहों पर क्या असर पड़ता है और कैसे अपनी बुरी आदतों को दूर करें, कौन से ऐसे गुण अपने अंदर ले आएँ जिससे हमारी किस्मत भी बेहतर हो और हमारा जीवन भी बेहतर हो। सबसे पहले जानते हैं कि हमारी आदतें हमारी किस्मत पर असर कैसे डालती हैं। हमारी जो अच्छी या बुरी आदतें होती हैं, क्या वाकई में उनका फर्क, उनका प्रभाव, उनका फर्क हमारी किस्मत पे पड़ता है? देखिए, kundli में जिन ग्रहों का प्रभाव होता है ना, उसी के हिसाब से हमारी अच्छी या बुरी आदतें हो जाती हैं। जिस तरह का ग्रह प्रोमिनेंट होता है, डोमिनेंट होता है, उसी ग्रह से संबंधित जो अच्छी या बुरी आदतें होती हैं वो हमारे जीवन में आ जाती हैं। या यूँ कह लें कि हमारी अच्छी और बुरी आदतों के हिसाब से हमारे ग्रह वैसे बन जाते हैं। दोनों बातें वाइसे वर्षा है, हमारी आदतों से हमारे ग्रहों पे फर्क पड़ता है और हमारे ग्रहों की वजह से हमारी आदतें बनती हैं, दोनों ही बातें हैं। हमारी बुरी आदतों की वजह से कभी-कभी हमारे मजबूत ग्रह भी खराब हो जाते हैं, हमें पता नहीं चलता, लेकिन कुछ एक ऐसी बुरी आदतें होती हैं जिससे हमारे ग्रह निश्चित रूप से खराब हो जाते हैं। जो ग्रह kundli में कमजोर हैं उनको बेहतर करने की अगर आप आदत अपना लें, अगर उनको बेहतर करने के काम आप करने लगें तो वो ग्रह आपके मजबूत हो जाएँगे। और जो ग्रह आपके लिए दिक्कत दे रहे हैं उनको सुधारने के लिए जीवन में अच्छी आदतों को अपनाइए, ताकि जो ग्रह आपकी जिंदगी में मुश्किलें पैदा कर रहे हैं वो ग्रह आपके बेहतर हो जाएँ, वो ग्रह आपके अच्छे हो जाएँ।
पहली आदत बड़ी कॉमन सी आदत है, क्या है? रास्ते में थूकते हुए चलना। खिड़की का शीशा नीचे किया, थूक दिया, दरवाजा खुला गाड़ी का, थूक दिया, सड़क पे चल रहे हैं, थूकते चल रहे हैं। ये जो रास्ते में थूकते हुए चलते हैं, इससे होता क्या है भाई? थूक दिया, थूक दिया, होता क्या है? होता है, क्या होता है? जो लोग रास्ते में थूकते रहते हैं, निश्चित रूप से समझिए कि उनका चंद्रमा या उनका शुक्र पाप ग्रहों से पीड़ित होगा। उनकी kundli में चंद्र या शुक्र निश्चित रूप से गड़बड़ होंगे। ऐसे लोगों को दूसरे के काम में टांग अड़ाने की आदत होती है। जो लोग रास्ते में थूकते चलते हैं, चंद्र और शुक्र उनके गड़बड़ होते हैं और ऐसे लोग दूसरे के काम में टांग अड़ाते हैं। ऐसे लोगों को कभी-कभी अचानक धन का बड़ा नुकसान भी हो जाता है। समझ ही नहीं पाते क्यों हो गया, लेकिन हो जाता है। कभी-कभी आकस्मिक रूप से सडनली पैसे का बड़ा नुकसान हो जाता है। अगर ये आदत छोड़ दी जाए तो धन के नुकसान से बचाव होगा, और अगर ये आदत छोड़ दी जाए तो बार-बार के उतार चढ़ाव से मुक्ति मिलेगी। आपके जीवन का जो उतार चढ़ाव है वो निश्चित रूप से समाप्त होगा। कुछ लोग ऐसे आपने देखे होंगे जो अपने घर को साफ सुथरा रखते हैं, लेकिन घर के बाहर गंदगी फैलाते हैं। घर साफ सुथरा लेकिन देश, समाज, मोहल्ला गंदा किया हुआ है। घर का सारा कूड़ा ले जाके सड़क पे फेंक देते हैं। क्यों करते हैं ऐसा और इसका प्रभाव क्या है? अगर आप ऐसा करते हैं कि घर को साफ सुथरा रखते हैं और बाहर गंदगी फैलाते हैं, तो यकीन मानिए बिना कारण के जीवन में उतार चढ़ाव का सामना भी आपको करना पड़ेगा। और ज्यादातर मामलों में ऐसे लोगों का पैसा या तो फंस जाता है या पैसे का बड़ा नुकसान हो जाता है। अगर आप इस आदत को छोड़ दें तो धन का आगमन सरलता से होगा। अगर आप घर को भी साफ रखें, अपने आसपास को भी, समाज को, मोहल्ले को साफ रखने में सहायता करें, तो आप देखेंगे कि धन आसानी से आपके जीवन में आता रहेगा। साथ ही साथ आपका जो व्यक्तित्व है, आपकी जो पर्सनैलिटी है, ये बड़ी प्रभावशाली हो जाएगी। आपका जो व्यक्तित्व है वो बहुत ताकतवर हो जाएगा। आप दूसरों को प्रभावित कर पाएंगे, दूसरों को इन्फ्लुएंस कर पाएंगे।
अब आपको बताते हैं कुछ ऐसी बुरी आदतों के बारे में जो सीधे आपकी किस्मत को नुकसान पहुंचाती हैं और आपके जीवन में ऊधम पैदा कर देती हैं। कौन सी हैं वो आदतें? पहली आदत, नाखून चबाना। कुछ लोग नाखून हमेशा चबाते रहेंगे। जो लोग नाखून चबाते हैं वो याद रखें, इससे सीधी तौर से अपयश मिलेगा, जीवन में बदनामी के शिकार आप अवश्य होंगे। पैर घसीट कर और पटक करके चलना, इससे वैवाहिक जीवन खराब होता है। जो लोग पैर घसीट कर, रगड़ कर या पटक पटक के पैर भाड़ भाड़ करते हुए चलते हैं, ऐसा करने से वैवाहिक जीवन खराब होता है। घर में जूते चप्पल बिखेर करके रखना, जूता ड्राइंग रूम में है, चप्पल बेडरूम में है, स्लीपर किचन में पड़ी हुई है, तो जूते चप्पल बिखेर करके रखना भी अच्छा नहीं होता। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे अनावश्यक दौड़ भाग आपकी बढ़ती है, अनावश्यक दौड़ भाग आपको करनी पड़ती है। रसोई में डब्बे और बर्तन बिखेर करके रखना, अगर आप ऐसा करते हैं, रसोई के बर्तनों को ठीक से नहीं रखते, वहां के डब्बे बिखेर करके रखते हैं, रसोई आपकी सिस्टमेटिक नहीं है, तो ऐसा करने से अनावश्यक धन की बर्बादी होगी। कुछ लोग चीख चीख कर बोलते हैं, चिल्ला चिल्ला करके बोलते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं, नॉर्मल बात भी चिल्ला चिल्ला करके बोलते हैं, तो इससे आपके स्वास्थ्य पर और आपके रिश्तों पर बुरा असर पड़ता है। एक बात हमेशा जाने रहिए, घर हो, समाज हो, मोहल्ला हो, सोसाइटी हो, कहीं भी अगर आप गंदगी फैलाएंगे तो आपकी kundli के जो शुभ योग हैं वो निश्चित रूप से भंग हो जाएंगे। जो हमारे देश को सफाई की आवश्यकता है वो देश को तो जरूरत है ही, आपको व्यक्तिगत रूप से भी सफाई की आवश्यकता है। अपने घर की सफाई करिए, बहुत अच्छी बात है, बट अपने बाहर की स्थितियों को भी देखिए, अगर वहां पर साफ सफाई रहे तो बहुत अच्छा है। अगर आप गंदगी फैलाएंगे, घर में भी, घर के बाहर भी, या घर के बाहर ही गंदगी फैलाएंगे, तो इससे kundli के शुभ योग निश्चित रूप से भंग हो जाएंगे। अब आपको एक जादुई बात बताते हैं। कुछ सफाई की आदतें ऐसी हैं जिनको अगर आप अपना लें, जिनको अगर आप अपने जीवन में ले आएं, तो आपके बहुत सारे ग्रह मजबूत हो जाएंगे। कौन सी हैं वो आदतें और उससे फायदा क्या है? अपने कपड़ों, जूतों, घड़ियों और आभूषणों को व्यवस्थित रूप से रखिए। जूता, घड़ी, आभूषण, कपड़ा, इनको सिस्टमेटिक रखिए। ऐसा करने से आपका शनि मजबूत होगा।
अपने शयन कक्ष, अपने बेडरूम और बाथरूम को अगर आप साफ रखते हैं, सूखा रखते हैं, वहां गंदगी नहीं फैलाते, तो इससे आपका शुक्र अच्छा होगा। अपने आसपास के इलाकों को अगर आप साफ सुथरा रखते हैं तो इससे आपको राहु की कृपा मिलेगी। अगर आप धर्म स्थानों को साफ सुथरा रखते हैं या बनाते हैं तो इससे केतु आपका फायदेमंद हो जाएगा। बहुत सारे लोग नदी में, जो पवित्र नदियां हैं या नदियां हैं, उसमें गंदगी फेंकते हैं या नदियों को गंदा करते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका केतु खराब होगा। लेकिन अगर आप धर्म स्थानों को साफ सुथरा रखते हैं, वहां की सफाई मेंटेन करते हैं, नदियों पे ध्यान देते हैं, तो इससे आपका केतु बेहतर होगा और बहुत सारे फायदे होंगे आपको। एक आपको राज की बात बताएं, रोज सुबह उठने के बाद और रात में सोने के पहले प्रार्थना जरूर करें। सुबह उठने के बाद और रात में सोने के पहले अगर आप प्रार्थना करें, ईश्वर का धन्यवाद दें कि उसने एक दिन जीवन में आपको और दिया है या उसकी कृपा है आपके ऊपर, अगर ये प्रार्थना आप करें तो सारे ग्रहों की समस्या आपकी दूर हो जाएगी।